Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में जो यहाँ पे diploma mechanical engineering fourth semester subject fluid mechanic and machinery subject का है। ठीक है, जो ये क्वेश्चन को रिलीज कर रहा हूँ चौदह दिसंबर दो हज़ार बाईस को रिलीज कर रहा हूँ। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को New Syllabus के आधार पर बनाया गया है। ठीक है, ये जो Subject है Fluid Mechanics and Machinery, इसमें आठ चैप्टर है और आठों चैप्टर का मैंने अलग अलग इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया है। ठीक है, इस वीडियो में मैंने चैप्टर थ्री का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताया है। ठीक है, स्टूडेंट अगर चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए, अपने दोस्तों से जरूर वीडियो शेयर कीजिए, क्योंकि नए नए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हर यहाँ सेमेस्टर वाइज लाते रहता हूँ और कोई भी टॉपिक को ईजी तरीका से बताते रहता हूँ। ठीक है, ये जो वीडियो में मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा चैप्टर थ्री का, साथ में उसका आंसर भी मैं इसमें बताऊंगा। ठीक है, तो देख सकते हैं सबसे पहले चैप्टर थ्री का यहाँ पे फ्लूइड फ्लो का क्वेश्चन नंबर वन आता है। इसमें आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करनी होगी पीटर ट्यूब के बारे में और साथ में इसकी डायग्राम को भी यहाँ पे दर्शानी होगी और साथ में इसकी जो कंस्ट्रक्शन जो ऑपरेशन है उसको भी यहाँ पे ड्राइव करने बताने होंगे। देख सकते हैं ये जो ड्राइव एक्सप्रेशन है, देख सकते हैं किस तरह से आपको बताने हैं। ठीक है, अगर आपके पास समय है तो पूरी कर सकते हैं, समझ सकते हैं। ठीक है, नहीं तो आप इसका सिर्फ एक्सप्लेन कर दीजिएगा कि पीटर ट्यूब है क्या और साथ में इसके डायग्राम भी आप अगर ड्रॉ कर देते हैं तो कम से कम चार नंबर में से दो या तीन नंबर आपको हंड्रेड परसेंट मिल जाएगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू की अगर बात करते हैं तो यहाँ पे बर्नौलीज थ्योरम के देख सकते हैं, यहाँ पे ऑल एजम्पशन यहाँ पे लिखने होंगे और साथ में इसकी लिमिटेशन भी लिखने होंगे। देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पूरी तरीके से इसके आंसर भी यहाँ पे शो करके बताई है। क्वेश्चन थ्री की अगर बात करते हैं तो इसमें देख सकते हैं मैंने पाँच वहाँ पे एक्सप्लेन करने के लिए यहाँ पे बताए हैं। पाँचों में से कम से कम एक या दो हंड्रेड परसेंट पूछती ही पूछती है। ठीक है, तीन का आंसर यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से मैंने बताई है। ठीक है, दो का आंसर देख सकते हैं मैंने अलग से यहाँ बता दी है कि आखिर में लेमिनार फ्लो क्या होता है, टर्बुलेंट फ्लो क्या होता है। ये दोनों बहुत बढ़िया तरीका से कर लीजिएगा और साथ में इसका डायग्राम तो जरूर यहाँ पे ड्रॉ करके बताइएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर की अगर बात करते हैं, अगर क्वेश्चन नंबर थ्री अगर क्वेश्चन नहीं पूछती तो उसकी जगह आपको ये क्वेश्चन पूछ सकती है, कंपेयर करनी होगी लेमिनार फ्लो और टर्बुलेंट फ्लो में, तो आपको कम से कम तीन पॉइंट यहाँ पे दर्शाने होंगे तभी जाके आपको चार नंबर मिलेंगे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करते हैं तो यहाँ न्यूमेरिकल आ जाता है। इससे पहले मैंने जितनी बताई वो सब थ्योरी था। ठीक है, अब न्यूमेरिकल में यहाँ पे स्टार्टिंग होगी न्यूमेरिकल, तो देख सकते हैं जितनी मैंने न्यूमेरिकल बताई चाहे वेंचुरी मीटर के बताई हो, आपको सभी को यहाँ पे प्रैक्टिस करना है तभी जाके आप इसको बढ़िया तरीके से कर पाइएगा। ठीक है, एक दो बार प्रैक्टिस कीजिए। और क्वेश्चन नंबर सिक्स की अगर बात करते हैं तो ये भी यहाँ वेंचुरी मीटर के आधारित पर बनाया गया है क्वेश्चन को। ठीक है, तो ये क्वेश्चन भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक दो बार अगर प्रैक्टिस कर लेते हैं आप तो हंड्रेड परसेंट आप एग्जाम में अटेम्प्ट कर पाएगा, क्योंकि इसमें से एक न्यूमेरिकल तो हंड्रेड परसेंट पूछती ही पूछती है। तो ये चीज़ पे आपको बहुत गौर करना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन की अगर बात करते हैं तो ये भी यहाँ पे न्यूमेरिकल की तीसरी टाइप है जो वेंचुरी मीटर की है। ठीक है, इसको भी आपको ध्यान देनी है कि आखिर में इसको कैसे करना है, कैसे प्रैक्टिस करना है। दो से तीन बार आप इसको आप कोशिश करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं तो हंड्रेड परसेंट इसको कर पाइएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट की बात करते हैं तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इस पर भी आपको गौर करनी है, थोड़ी सी इसको प्रैक्टिस करने की जरूरत है। ठीक है, देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसके डायग्राम भी बताया कि गिवन क्या क्या दिया हुआ है, इसको डायग्राम कैसे शो करने हैं। ठीक है, इसके बाद देख सकते हैं मैंने पूरी इसकी यहाँ पे एक्सप्लेन की हुई है कि आखिर में इसको कैसे बनाना है और ये जो बनेगी यहाँ पे बर्नौलीज इक्वेशन के थ्योरम के बेस के आधार पे बनेगी, ठीक है। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर यहाँ पे चैप्टर फोर का कोई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में यहाँ दी हुई है, ठीक है। हो सके मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।